आर दोस्तो मैं हिदय और आप लोग देखरें टेक्नोलजी नाइडी दोस्तो मोटोरोला एक ऐसे कंपनी है जो हमेसे आपने इनोवेशन सपने नए-ने कुछ सीजो की बज़े से जाना जाता है हाले में मोटो रोला सी, मोटो सी प्लस, मोटो सी और मोटो जी सीरीज की बारे में आप लोग जानते हो तो मोटो रोला जितने भी फोन अप लाया है कुछ अलग-अलग सीजो के साथ आया है इस महीने में, जून के महीने में मोटो रोला ने अपना नया फोन Moto Z2 Force को launch किया है के बारे में बता है तो सले दोस्तों आज इसके phone के बारे में जानते है जानते इस phone में क्या है क्या आपको ये phone लेना चाहिए या फिर नहीं तो सले दोस्तों सुरु करते है Subscribe and stay connected दोस्तों अकर बात क्या जा है Motorola या फिर Moto Z2 Force की तो आपको करीबन 5.5 inch की touchscreen display की साथ मिलेगा जो आपको full HD resolution डेगा that is करीबन 1440 by 2560 pixel का resolution डेगा साथी में अगर इसकी processor की बात किया जाए तो octa core snapdragon 835 processor यहाँ पे हो सकता है इसकी अगर RAM की बात किया जाए तो 4GB RAM और 64GB का storage यहाँ पे हो सकता है साथी में यहाँ के एकर expandable memory की बात किया जाए तो यह करीबन 256GB तक बरहा जा सकेगा by using microSD card यह सल सकता है Android 7.1 पे और करीबन 2700 mAh की यहाँ पे बैटरी हो सकती है camera की बात जहाँ पे आ रही है तो वो करीबन 12 plus 12 मतलब dual camera setup के साथ आने बाला है यहाँ पे बात किया जाए तो यहाँ पे एक hybrid SIM slot हो सकता है जो आप लोगों को 3G या 4G दोनों की connectivity देंगी अलग connectivity option में यहाँ पे बोला जा रहा है के Bluetooth, Wi-Fi, GPS, USB, 3.5 mmz और FM बगरा हो सकता है sensors के मामले पे यहाँ पे compass, proximity sensor, accelerometer, ambient line sensor बगरा हो सकता है अब यह अगर phone की dimension की बात किया जाए तो करीबन 155.8 by 76 by 5.99 mm का यह phone हो सकता है और करीबन 143 gram का यह phone हो सकता है इसके अगर expected release की बात किया जाए तो करीबन 38,990 रूपीज का expected prices का पकरा जा रहा है आखिन में बात दोस्तों यह आ रहे है क्या आपको यह phone लेना चाहिए या फिर नहीं दोस्तों अगर बात किया जाए इस phone की पहले अब तक जो हमने specification बोला वह expected specification नहीं है यह expected specification है यह official specification नहीं है लेकिन अगर इसी specification के साथ आता है तो यहाँ पे great display, great processor, great RAM, great storage आप लोग को मिलेगा लेकिन मुझे battery के sector पे थोरा सा कम लग रहा है, battery थोरा जाड़ा weak हो रहा है और यहाँ पे जो connectivity options है वो लगबद थीक था लेकिन थोरा और हो सकता था census के मामले पे थोरा और add हो सकता था और price अगर 38,990 अगर 40,000 के अंदर हुआ तो मैं आप लोग को यही बताऊंगा 38,990 कोई कम पैसा नहीं होता है तो मैं आप लोग को यही बताऊंगे कि अगर इस price point पे यह specification आप लोग को मिलता है तो आप लोग किसी अलग option को देखो साथी में दोस्तों मैं एक पात और कहूंगा जब यह phone रिलीज हो जाएगा उसका full specification आजाएगा उस full price के साथ तब हाँ आप लोग को एक बार फीसे बताएंगे कि यह आपको इस phone लेना चाहिए या फिन नहीं दोस्तों आचा करता यह फीडियो आप लोग को अच्छा लगाओगा लाइक कर दीजिएगा शेयर कर दीजिएगा और हमारे सेनल को सब्सक्राइब कर लेजिएगा और तब तक के लिए दोस्तों जैहिल भारत मता कीजिए